नमस्कार, मैं प्रियंका और आप देख रहे हैं Asia News India. आइए आज की खबरों को देखते हैं। देश के दो और राज्यों में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन की दस्तक, आंध्र चंडीगढ़ में मिले नए केस। दक्षिण अफ्रीका में मिले कोरोना वायरस के नए ओमिक्रोन वेरिएंट का भारत में कहर बढ़ता ही जा रहा है। रविवार को चंडीगढ़ और आंध्र प्रदेश में ओमिक्रोन के एक एक केस सामने आए हैं। दोनों ही शख्स विदेश से लौटे थे। देश में अब तक ओमिक्रोन वेरिएंट के 35 केस सामने आ चुके हैं। जानकारी के मुताबिक चंडीगढ़ में 20 साल के युवक में ओमिक्रोन वेरिएंट की पुष्टि हुई है। युवक 22 नवंबर को इटली से लौटा था और तब से ही होम क्वारंटीन में था। उसकी कोरोना रिपोर्ट 1 दिसंबर को पॉजिटिव आई थी, जिसके बाद उसका सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा गया था। युवक में ओमिक्रोन वेरिएंट की पुष्टि शनिवार रात हुई। वहीं आंध्र प्रदेश में भी ओमिक्रोन का पहला केस सामने आया है। चौंतीस साल का जो शख्स संक्रमित मिला है, वो आयरलैंड से पहले मुंबई एयरपोर्ट आया और फिर वहाँ से 27 नवंबर को विशाखापट्टनम लौटा था। विजयनगरम में टेस्ट करने के बाद जब उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई तो उसका सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा गया, जिसमें उसके ओमिक्रोन संक्रमित होने की पुष्टि हुई। संक्रमित शख्स में कोई लक्षण नहीं है और जब 11 दिसंबर को उसका दोबारा टेस्ट किया गया तो उसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। अधिकारियों ने बताया कि आंध्र प्रदेश में अब तक एक ही केस आया है। अब तक विदेश से लौटे कुल पंद्रह यात्री कोरोना पॉजिटिव मिले हैं और सभी के सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेज दिए गए हैं। अब तक दस लोगों की रिपोर्ट आ चुकी है, जिसमें एक ही में कोरोना का नए वेरिएंट ओमिक्रोन का संक्रमण मिला है। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने सलाह दी है कि वो चिंता ना करे और किसी भी अफवाह पर ध्यान ना दे। उन्होंने लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग और कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की अपील की है। देश में 2 दिसंबर को ओमिक्रोन का पहला केस आया था और 10 दिन में नया वेरिएंट छह राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश तक पहुँच गया है। अब तक ओमिक्रोन के सबसे ज़्यादा 17 केस महाराष्ट्र में आए हैं। उसके बाद नौ केस राजस्थान, गुजरात में तीन, कर्नाटक और दिल्ली में दो दो और आंध्र और चंडीगढ़ में एक एक केस आ चुके हैं। हालाँकि राहत की बात यह भी है कि ओमिक्रोन से संक्रमित मरीजों में गंभीर लक्षण नहीं दिखे हैं और जल्द ही ठीक हो जा रहे हैं। तो आज के लिए इतना ही। आगे तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। धन्यवाद।